नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल kaushalya's desi kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ खजूर बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही कम खर्चे में बन जाता है। ढेर सारा खजूर छठ पूजा का शुभ अवसर पर इसे बनाना बनता है। यहाँ पर हमने सौंफ लिया आधा चम्मच और इसके साथ ही हम लेंगे चीनी और दूध गाय का। मैदा एक कटोरी लिया है, इसके जगह आप आटा भी ले सकते हैं, मोटा वाला आटा। और ये देखिए एक बर्तन ले लिया हमने और इसी में डाल देंगे अपना मैदा। मैदा डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे सूजी दो चम्मच और दो चम्मच घी। सूजी हमने बड़े छोटे चम्मच से नहीं डाला था, बड़े चम्मच से डाला था, यानी कि छोटे चम्मच से दो चम्मच होगा। उससे क्या होता है कि ज़्यादा क्रंची बनता है। और इसको अच्छे से मिला लेंगे घी को। तो ये मोयम के लिए हमने घी इस्तेमाल किया है, अर्घ वाला है तो शुद्धता का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो ये देखिए हमने मिला लिया है, एक डो बनने जितना तक हमने मोयम इसमें डाला था। अब इसमें डाल देंगे चीनी और चीनी डालकर चारों तरफ मिला लेंगे। हमने पाउडर नहीं डाला था, गोटा ही चीनी डाला था, इससे ज़्यादा क्रंची बनता है ये। और ये देखिए इस तरह से अच्छे से चीनी को मिला लेने के बाद बढ़िया से इसमें डाल देंगे हम सौंफ। सौंफ की जगह आप पाँच मेवा भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने सिर्फ सौंफ ही डाला है। और ये देखिए अच्छे से इसे मिला लेना है बढ़िया से। और इसके बाद हम इसको दूध से सान लेंगे। सानना इसे बहुत ज़्यादा नहीं है, बस आटे को जोड़ना है, तो एक बार में ज़्यादा नहीं डालना है, बस हल्के हाथों से डालें। तो यहाँ देखिए हमने ज़्यादा दूध इस्तेमाल नहीं किया है, एक कप जितना हमने दूध इसमें इस्तेमाल किया हुआ है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। तो ये देखिए इसको हथेली से रगड़ रगड़ कर सानना है। जैसे सूखा आटा है ना, बस उसको छोटे छोटे टुकड़े में जोड़ना है। ये देखिए इस तरह से हथेली पर रगड़ते जाना है कि जो आटा ज़्यादा गीला हुआ है वो सूखे आटे में मिल जाए। इस तरह से हमें सानना है हाथ पर रगड़ रगड़ कर, तभी हमारा खजूर जो है बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। छठ मैया का प्रसाद है तो इसी तरह से हमें बनाना है। ये देखिए हाथ से रगड़ रगड़ के इसे हमने मिला लिया है। हमने इतना ही इसमें दूध डाला है कि जैसे हम इसमें पीढ़ी बांधें तो ये बन्हा जाए। तो आप देख सकते हैं किस तरह से हमने साना है इसे, इसी तरह से सानना है। और ये देखिए इसको हमें पीढ़ी बनाना है इस तरह से हाथ से ठोकने में बहुत ज़्यादा आसान होगा। तो हम इसे एक बार में ज़्यादा नहीं सानना है, बस थोड़ा सानते जाइए और बनाते जाइए और फिर सानते जाइए। इस तरह से क्या हुआ कि चीनी जो है वो पिघलेगा नहीं और बहुत ही ज़्यादा क्रंची ये बनेगा। तो ये देखिए इस तरह से हमें पीढ़ी बनाते जाना है। सारे हम इसी तरह से बना कर रख लेंगे और इसके बाद हम एक बार छानेंगे इसे। तो ये देखिए हमने तो घी पहले ही रख दिया है गर्म होने के लिए।
और ये देखिए इस तरह से हाथ से पीढ़ी बनाते जाएंगे बढ़िया से। ये देखिए इस तरह से। और ये देखिए यहाँ पर हमने घी डाल दिया है कि ये गर्म हो तब तक। अब हम सांचा पर इसे ठोक लेंगे। तो घी हमारा गर्म है, उसी में से हमने घी ले लिया है। और सांचा में पहले लगा देंगे कि सांचा में ये चिपके नहीं। और बढ़िया से सांचे में ऐसे फैला देना है। और इसके बाद हम इसको एक पीढ़ी को लेंगे और लेकर इसे हथेली से अच्छे से दबाएंगे। और ये देखिए ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, बस इसे थोड़ा इस खाई जो है खजूर, इसे बनाने के लिए हमें थोड़ा सा ताकत का इस्तेमाल करना होता है। ठोकने के समय थोड़ा ज़्यादा कसकर दबाना पड़ता है। तो ये देखिए सारा हम इसी तरह से ठोक कर रख लेंगे। बहुत बनाना आसान है। ख़ास बात यह है कि ये बहुत दिन तक, ज़्यादा दिन तक रहता है, ख़राब बिल्कुल नहीं होता है ये। आप इसे छः महीने तक भी रख सकते हैं। ठंडा होने के बाद एक डब्बे में रख दें और इसे जब मन चाहे आप प्रसाद के तौर पर खा सकते हैं। तो ये देखिए हमने सारे ठोक कर रख लिया है और हमारा वहाँ पर घी भी गर्म हो चुका है और इसे हम लो फ्लेम पर ही तलेंगे। तो इसको डालने के बाद तुरंत टच नहीं करना है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं गुड़ वाली ठेकुआ बनाने की रेसिपी जानना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आई बटन पर दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए एक तरफ गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो हम इसे पलट लेंगे। जब गोल्डन ब्राउन हो जाए एक तरफ तभी इसको पलटना है, बार बार इसको नहीं चलाना है। तो ये देखिए इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे। और जैसे ये ठंडा हो जाता है तो एकदम से ये क्रिस्पी हो जाता है ठंडा होने के बाद। तो ये देखिए इसे अच्छे से उलट पुलट कर तल लेना है। और ये देखिए इसे निकाल कर एक बर्तन में रख लेंगे। छठ मैया को ये अर्घ वाली प्रसाद है। तो ये देखिए इसे बनाना कितना आसान है, आपने देखा कि कितने कम खर्चे में और कितने कम समय में, इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, झंझट भी नहीं है, ढेर सारा प्रसाद आप कम समय में बना सकते हैं इसे। तो ये देखिए सारा मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। तो देखिए दोस्तों अगर आपको हमारा रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और इस तरह से खजूर ज़रूर ही अपने घर में बनाइएगा आप छठ पूजा के शुभ अवसर पर प्रसाद के तौर पर। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी है, आपको दिखाते हैं ये मसल कर एकदम क्रिस्पी है, ये एकदम कुरकुरा है ये। और ये देखिए बनकर रेडी है। फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।